Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए एक नई अपडेट। जी हाँ दोस्तों, ये अपडेट है आपका कि कब तक आएगा आपका फाइनल रिजल्ट और कितनी जाने वाली है आपकी कट ऑफ फाइनल की, क्योंकि RPF trade test जो है वो अप्रॉक्सीमेटली जो है सभी ग्रुप का खत्म हो गया है, बस ग्रुप सी का बाकी है। तो दोस्तों अगर गिना चुना और कुछ लोग होंगे तो उनके बाकी होंगे, बाकी अप्रॉक्सीमेटली जो है सभी का आरपीएफ का ट्रेड टेस्ट खत्म हो चुका है। तो अब बात हो गई है कि कब तक आएगा इसका फाइनल रिजल्ट और कितनी जा सकती है कट ऑफ ओवरऑल। जी हाँ दोस्तों, हमने सभी ग्रुप को जो है ओवरऑल जो है मिलाकर जो है कट ऑफ बनाई है, तो हम आज वो कट ऑफ आपको बताने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों आज आपको बताएंगे कि जो फेल हो रहे हैं उनको मिलेगा मौका। जी हाँ दोस्तों, जो ट्रेड टेस्ट में फेल हो रहे हैं तो क्या उनको मौका मिल सकता है, एक चांस मिलेगा दोबारा, क्योंकि उनका अगर सीबीटी का मार्क्स अच्छा है और जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो बनेगी आपके सीबीटी मार्क्स और ट्रेड टेस्ट के मार्क्स के आधार पर। तो अब देखते हैं हम इस वीडियो के अंदर कि कैसे क्या-क्या एनालिसिस हमने किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों अगर आप अभी तक अपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों जब भी कोई नई सरकारी नौकरी का फॉर्म आता है तो उसकी नोटिफिकेशन से लेके उसके फाइनल रिजल्ट तक, जी हाँ दोस्तों, हम पूरा अपडेट आपको जो है इस चैनल पे प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं बता दूं कब तक आएगा इसका फाइनल रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, अभी फाइनल रिजल्ट अगर मैं पूरा बताऊँ आपको आरपीएफ का जो एनिसरी कांस्टेबल है उसका जब तक ग्रुप सी का, जी हाँ दोस्तों ग्रुप सी का आपको पता है कि अक्टूबर के एंड तक जो है ये जाने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगर कुछ इश्यूज हुए तो ये और भी आगे बढ़ सकता है, बट अगर सब कुछ ओके रहा तो जो ये आपका रिजल्ट आने का है वो नवंबर में आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप नवंबर में जो इसका फाइनल रिजल्ट आपको मिल जाएगा टोटल ओवरऑल दोस्तों A B C D E F, जी हाँ दोस्तों पूरा ग्रुप का आपको जो है फाइनल रिजल्ट जो है आपको एफ में जो है पूरा मिल जाएगा आपको नवंबर मंथ में। और दोस्तों आपकी जो इसकी ज्वाइनिंग होने की उम्मीद है वो जनवरी तक आपको दे दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जनवरी तक जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि इसका मेडिकल बाकी है तो इसलिए एक महीना हो जाएगा उसमें। और आपको जनवरी तक, जी हाँ दोस्तों ट्वेंटी ट्वेंटी जनवरी तक आपको जो इसकी फाइनल ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल जाएगा। अब बात करते हैं कट ऑफ की। तो सबसे पहले मैं कट ऑफ के लिए बता दूं दोस्तों कि सीबीटी में आपको पता है सीबीटी में आपका जो है साठ नंबर का ही पेपर हुआ था। जी हाँ, साठ मार्क्स का आपका पेपर लिया गया था। और इस साठ मार्क्स में जितने भी बच्चे पास हुए थे, यानी कि पैंतीस प्लस, चालीस प्लस, कुछ लोगों का तो पच्चीस में भी हो गया था, कुछ लोगों का बीस बाईस में हुआ था कट ऑफ जो कैटेगरी में आ रहे थे। तो काफ़ी स्टूडेंट जो है इसमें पास हुए थे। ओवरऑल आपको पता है सेवन नाइन्टी एट ही पोस्ट हैं और एक लाख तीस हज़ार के आसपास जो है टोटल बच्चे पास हुए थे। तो इतनी बड़ी मात्रा में स्टूडेंट पास हो चुके हैं, लेकिन जो है कट ऑफ जो है धीरे धीरे कम होती जा रही है दोस्तों, क्योंकि आपको पता है कि जब फिजिकल हुआ था पीईटी उस समय भी काफ़ी जो है स्टूडेंट छट चुके थे, क्योंकि जो स्टूडेंट्स पढ़ने में तेज़ होते हैं वो मोस्टली जो है फिजिकल में उतना फिट नहीं हो पाते। तो यहाँ पे जो है फिजिकल के साथ साथ आपको मेंटली भी प्रिपेयर होना था, तो दोनों ही चीज़ें यहाँ पे कंबाइन ली गई थी। तो यानी पहले एग्जाम लिया गया था, तो एग्जाम के बाद जितने क्वालिफाइड स्टूडेंट्स थे उनको चुना गया और उनमें जो फिजिकली फिट थे फिर उनको चुना गया। और अब जाके आप देख सकते हैं कि ट्रेड टेस्ट आया। जब ट्रेड टेस्ट आया तो सभी का जो है आंकड़े बदल गए। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले जितने भी वीडियोज़ अपलोड हुए थे काफ़ी लोगों के अपलोड हुए थे, हमारे भी चैनल पर वीडियो अपलोड हुए थे, लेकिन किसी को इतना एक्सपेक्टेशन नहीं था कि ट्रेड टेस्ट में आपको 400 स्टूडेंट्स में से मात्र 10 लोगों को चुना जाएगा। यानी कि आप समझ सकते हैं कि 100 में से सिर्फ दो स्टूडेंट चुने जा रहे हैं, वो भी मुश्किल से। तो इतनी बड़ी मात्रा में स्टूडेंट्स को फेल किया जा रहा है और ट्रेड टेस्ट में। तो अब जो है जो चुने जा रहे स्टूडेंट्स हैं, तो क्या उनको ये जो एग्जामिनर है उनको पता है कि उनके मार्क्स सीबीटी में कितने हैं? ये नहीं उनको पता होता दोस्तों। जी हाँ, आपको जो है एक नए सिरे से जो है ट्रेड टेस्ट लिया जा रहा है। आप सभी को पता है कहीं पर भी आपका सीबीटी का जो मार्क्स है वो जो है मेंशन नहीं किया गया है आपके लेटर कॉल लेटर में, तो वो जो सिर्फ आपके पास है और जो ऑफिशियली जो उनके पास है ऑलरेडी होगा तो होगा। तो दोस्तों ये चीज़ें तो सिस्टम में है, बट जब ट्रेड टेस्ट हो रहा है जो बच्चों को पास कर रहे हैं, अगर दोस्तों आप ये सोचिए कि अगर 40 नंबर वाला स्टूडेंट पास हो रहा है और उसे 14 से लेकर आप 20 नंबर दे देते हैं, जी हाँ आपको पता है 40 नंबर का ट्रेड है, तो इसके इस हिसाब से हो जाते हैं आपके 60 मार्क्स। चलिए हम 65 मान लेते हैं और अभी आप 25 मार्क्स दे दीजिए, आपने उसे ट्रेड टेस्ट में पास किया। आउट ऑफ तो आउट ऑफ आप देंगे नहीं, क्योंकि कोई भी इतना परफेक्ट नहीं होता गवर्नमेंट में, कोई भी ज़्यादा से ज़्यादा जो है 65, 75, 85, 95 तक लाता है, लेकिन कोई 100 आउट ऑफ 100 बहुत ही रेयर होता है कि इनकेस होता है, तो ऐसे लोग जो हैं बहुत ही कम होंगे। तो फिर अगर आपके पास 65 नंबर आपका ओवरऑल हो रहा है, आप ट्रेड टेस्ट में पास हैं और सीबीटी में पास हैं, मतलब आपका कुल मिला के आपका नंबर हो जा रहा है 100 में से पैंसठ नंबर। जी हाँ, काफ़ी लोगों को ये बात थोड़ा चौंकाने वाली लगेगी कि जो फेल हो गए उनको नहीं लिया जाएगा। जी हाँ, मैं मानता हूँ आपकी बात सही है कि जो फेलियर हो जाएगा, पर यहाँ पे ये क्वालिफाइंग नेचर तो है नहीं, आपको पता है दोस्तों। यहाँ पे जो है पास और फेल का था, यहाँ पे thirty five percent, forty five percent जो है आपको लाना ही था। तो 40% अगर आप नहीं लाते तो ऑब्वियसली आप फेल हो चुके हैं। बट आप जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनाएंगे, आपको ही पता है फाइनल मेरिट लिस्ट बनाने के लिए जो स्टेप है वो ये है कि सीबीटी प्लस ट्रेड टीटी, यानी सीबीटी प्लस टीटी, तो ये सीबीटी और टीटी इक्वल टू कितना हो रहा है दोस्तों आपका 100 हो रहा है। तब 100 मार्क्स तो आपको जो है इसमें से आपको मेरिट लिस्ट तो बनानी ही होगी इनको, यानी कि ये जो 10 स्टूडेंट सेलेक्ट हो रहे हैं इनको डायरेक्ट ये नहीं कि आपको सीधा ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, ये 798 स्टूडेंट तो नहीं चुन रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जितने भी स्टूडेंट चुने जा रहे हैं आरपीएफ ट्रेड टेस्ट में, वो स्टूडेंट्स प्लस जो कुछ स्टूडेंट्स सब फेल हो रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, उनमें से भी उनको लेना होगा, क्योंकि अभी मेडिकल में भी कुछ लोग छटेंगे और इन जितने भी स्टूडेंट्स हैं इनके मार्क्स ओवरऑल उतने परसेंटेज हैं या नहीं, ये बात अभी तक डिसाइड नहीं हो पाई है। ना आपके पास इनकी इन्फॉर्मेशन है, ना ही एग्जामिनर के पास है कि जिनको हमने सेलेक्ट किया है, जो ट्रेड टेस्ट में हमें लग रहा है कि ये पास होने वाले हैं, पास हो चुके हैं, तो इनका मार्क्स कितना है सीबीटी में, ये किसी को नहीं पता है। तो यानी कि अगर उनके मार्क्स अच्छे हैं तो ऑब्वियसली उनका सिलेक्शन तो श्योरिटी है कि आपका सिलेक्शन तो 101% गारंटी है। बट अगर किसी स्टूडेंट्स का जो है आप सोच सकते हैं कि जो मार्क्स कम होंगे, क्योंकि यहाँ पे एवरेज मार्क्स थे सभी के 35, 40, 42, 40, 60 के आसपास में तो किसी का नहीं था, यानी सबके जो है 50 के नीचे ही थे। तो जब उनके मार्क्स उतने जोड़ के और सीबीटी के मार्क्स जो आपका टीटी का मार्क्स है उनको जोड़कर भी अगर परसेंटेज आपका जो है 65 नहीं जा रहा है उसके ऊपर और कोई फेल हुआ स्टूडेंट आपको ये नंबर ऑलरेडी दे दे रहा है, यानी कि अगर उसका नंबर 50 के आसपास है टीटी में, सॉरी 50 नंबर अगर उसका है सीबीटी में और उसे फेल कर दिया गया है, बट उसको कितना भी कम तो आपको कुछ तो नंबर देना ही होगा। सीबीटी में जो भी टी टीटी में जो फेल हो रहे हैं, यानी ट्रेड टेस्ट में जितने भी बच्चे फेल हो रहे हैं उन्हें कुछ ना कुछ मार्क्स तो दिया जाता होगा। फेल होने का मतलब ये नहीं कि आपको जीरो मार्क्स दिया जाएगा, चालीस में से आपने जीरो नंबर पाया है इसलिए आप फेल हो गए, ऐसा तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि कुछ ना कुछ तो मार्क्स उसे देना है अनिवार्य है। तो आपको पता है कि जब सिस्टम में, जब ये नोटिफिकेशन में जारी किया गया है कि आपको चालीस परसेंट मार्क्स लाना कंपलसरी है, माना हम चालीस परसेंट मार्क्स नहीं लाते, फिर भी अगर आपने देखा होगा रेलवे के जो स्कोर कार्ड्स होते हैं, स्कोर कार्ड जो आपने देखा होगा लोको पायलट के ग्रुप डी के, तो वहाँ पे आप फेल हो पास हो से कोई संबंध नहीं है उनका, वो एक कट ऑफ निकालते हैं। आपका दस नंबर है तो भी बताएंगे कि आप सौ में से दस नंबर पाए हैं, एक नंबर है तो भी बताएंगे आपको कितना नंबर, कितना आउट ऑफ कितना मिला, मतलब आपके सारे नंबर जो है यहाँ पे मेंशन किए जाते हैं। कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं होता जिसे रेयरली जो है किसी को छोड़ दिया जाए तो किसी को जीरो मार्क्स मिलता हो, तो वहाँ पे आपका क्या हो जाता है, आपके चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को जो है एक मौका अभी भी है, फाइनल में जब लिस्ट बनेगी वहाँ पर जो है सीबीटी के मार्क्स और टीटी के मार्क्स जोड़े जाएंगे, और अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं दोस्तों तो आपको होप रखनी होगी, क्योंकि अभी भी चांस है आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट में आने का, क्योंकि टोटल जो है अभी डीवी के लिए भी जो है एक्स्ट्रा स्टूडेंट्स बुलाए जाएंगे। और आपको इसमें दोस्तों पता होगा कि फाइनल मेरिट लिस्ट बनने के बाद जब आपका डीवी मेडिकल हो जाएगा उसके बावजूद भी एक मेडिकल जो आपको वेटिंग लिस्ट बनती है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है कि अभी सभी गवर्नमेंट जॉब में वेटिंग लिस्ट जारी किया जाता है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जो है जॉब छोड़ देते हैं, तो इसकी जो है तीन गुना स्टूडेंट्स को जो है वेटिंग लिस्ट में बनाया जाएगा, यानी फिफ्टी परसेंट लगभग जो है स्टूडेंट्स को जो है वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा, ताकि जब इनमें से कोई भी जॉब्स कोई छोड़ता है, कोई स्किप करता है, तो उसके बदले जॉब उसका मिल जाएगा। तो दोस्तों आपके पास काफ़ी चांस है, जितने भी स्टूडेंट फेल हो रहे हैं वो ये समझ सोचिए कि सब कुछ आईडी कार्ड वाईडी कार्ड सब फेंक दीजिए, गुस्से में आके हॉल टिकट फेंक दीजिए, ऐसा कुछ मत कीजिएगा, अपने पास सब संभाल के रखिएगा, आपको इन फ्यूचर काम आने ही वाला है दोस्तों। एक बार इसकी फाइनल मेरिट लिस्ट बन जाइए, देखिए आपको बेनिफिट होना ही होना है। अगर आपके अच्छे मार्क्स हैं तभी दोस्तों, अगर आपके भी लो मार्क्स है तीस पैंतीस चौबीस तो आप होप ना ही रखे तो बेटर है। मैं उन सभी के लिए कह रहा हूँ जिनके मार्क्स अच्छे हैं, यानी चालीस प्लस के ऊपर जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी को अभी भी होप रखनी चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी, बट कुछ डाउट्स है या कुछ क्वेरीज हैं, आपको कुछ पूछना हो मुझसे तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And thank you so much for watching this video दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ।